ग्रीटिंग्स अफ दे तो आल दे विवर्स आज इस वेल सेट दाटे जीवन विच भी बदला अंदे ही रंदे हन अते इस लॉगडाउन दे समय दोरान सादे टीचिंग लर्निंग प्रोसेस विच बहुत सारे बदला आये हन पिशले तिन महिन्या विच असी खुदनाल समय बताके बहुत कुछ नवा सिख्या अदे समझया है एक शब्द जो बार बार पड़न सुनन विच आ रहा है ओ है वेबिनार सो आओ आपा सारे जानिये के वेबिनार तो की पाव है वेबिनार दो शब्दा दे मेल तो बन्या है वेब अते सेमिनार पाव कोई भी इवेंट जो इंटरनेट राही और्गनाईज किती जा रही है उन्नू आपा वेबिनार कहने हैं एदी सब्दो वड़ी खासियत ए है कि एदी ओडियंस पाव शुरोता आनलाइन थो नू सुन रहे हैं वेबिनार दे पार्टिस्टेंट्स इस नू अपने परसनल कंप्यूटर टेबलेट या फिर स्मार्ट फोन राही अपने स्पीकर नू देख अते सुन सकते हैं वेबिनार विच बुलन दे नाल-नाल वीडियो टस्वीरां अते पावर पॉइंट स्लाइड्स भी ब्रॉडकास्ट कितियां जा सकते हैं एक तरांधी जूम मिटिंग ही है पर जदों एक जूम मिटिंग विच बहुत सारे शुरोता एक स्पीकर नू सुन रहे हैं तो उनू अपा वेबिनार दनाम दे सकते हैं एक प्रेज कि नहीं है कि एक तरफा है वेबिनार जो बहुत सारियां ऑप्शन्स हैं जो इसनों इंटराक्टव बना सकती हैं जिमें के कोशन्स पुछना प्रेजेंटर अपने सेशन दे दोरान कोशन पुछ सकता है इस ते ऑनलाइन चैट हो सकती है पोल कंड़क्ट करा सकती हैं कोई स सर्वेखन हो सकते हैं या फिर विच विचाले या अंत विच टेस्ट भी ले आ जा सकता है वेबिनार ओर्गनाइज करन लेई जो वखवख प्लैटफॉर्म्स इस्तिमाल हो रहे हैं उनना विचो कुछ में तो अडिनाल सांजी करांगी जिमें के आम सुनन चांदा है जूम या वेबेक्स इसको इस तो इलाबा आजकल जो वेबिनार्स शुरुआती दोर विच हन या फिर बाहरले देशां विच इस्तिमाल किते जा रहे हन ओ हन गूगल मीट, माइक्रोसॉफ टीम्स, फ्री कॉन्फरेंस, कॉल अपने श्रोतावां दी गिंती नो बदान लई इस द नाल ही क्लब किते जा सकते हन, फेस्बुक या या यूट्यूब दे लाइव सेशन्स, जिस नाल दस हजार तक दे शुरुता नाओं भी अपना मेटीरियल प्रेजेंट किता जा सकता है, वेबिनार दा सब तो जादा इंपोर्टेंट पार्ट है, प्लैनिंग प्रेपरेशन एम या टॉपिक, जदो भी आपा वेबिनार और्गिनाईज करना है, ता आपनो इस दा एम बिल्कुल सेयर होना चाहिदा है, पाव एक सानो पता होना चाहिदा है कि किस खास टॉपिक बारे असी अपने पार्टिस्पेंट्स नो जानकारी देन जा रहे हैं, एम या टॉप इस देन वाले ट्रेनर्स या एक्सपर्ट्स अते उनना दे सेशन्स दी टाइम पिरेड अते गिंटी भी तैकिती जांदी है, सब तो इंपोर्टेंट हुनदा है मॉडरेटर, जो की वक वक सेशन्स नो हैंडल करता है, श्रोतावां दे कोशन्स लेंदा है, अते किसे भी त दुरान किसे भी टेक्निकल इशू नो सॉल्फ करन दा कम एह कर दे हन, अते वेबिनार शुरू होन तो पहला दी सारी प्लैनिंग दी जिम्मेवारी एन दी हुन दी है, लास्ट फिच एवेलुएशन सब तो इंपोर्टेंट पार्ट है, जो की एडिसाइड करता है कि वेब दे समय और वाले टेक्निकल इशू दी पहला तो जानकारी मिल जान दी है, एडेमो सेशन्स असी रिसोर्स परसंस अते ट्रेनीज दोना दे नाल ही कंड़क्ट कर सकते हैं, रिसोर्स परसंस दे नाल करन दा एफाइदा होएगा कि उनानू किसे तरह दी टेक्निकल प्रॉब स्क्रीन शेरिंग या कोई होर इशू ता नहीं है, जे है तो एक दिन पहला रिजॉल्व किता जा सकता है, एसे तरह ट्रेनीज नाल 15 मिनिट दा सेशन एक दिन पहला लेंटे सानों एपता चल जानदा है, कि जो भी ऐसी प्लैट्फॉर्म इस्तिमाल कर रहे हैं, उस्ते एक्सपर्ट्स अते ट्रेनीज अपने आपनों तयार बरत्यार रख सकते हैं, ते एक बहुत ही जादा ज़रूरी है, डूज एंड डोंट्स टू भी फॉलोड जिवेके अजकल आम देखन विच आनदा है, कि जूम मिटिंग दौरान बहुत सारे शुरुतामादे माइक्स कौन रह जांदे हन, ते बहुत ही जादा डिस्टर्बंस हुन दी हन, ता एकम एक मॉडरेटर बहुत ही वदिया तरीके नल कर सकता है, कि डेमो सेशन दुरान या फिर वेबिनार शुरू होन ते इंट्रोडक्शन टाइम, वेबिनार विच फॉलो किते जानवाले सारे डू या मॉडरेटर वेबिनार नू और्गिनाइज करन दा मंतव सार्या नाल सांजा करे, अते इस विच पाग लैन वाले रिसोर्स परसंस बारे अते टॉपिक्स बारे सार्या नू जान करे देवे। तो इक बहुत ही वधिया इंपक्ट बंदा है, जे कर टेक्स्ट यूज किता जा रहा है, ता उस समय एक खास्तियान होना चाहिदा है कि उसनो प्रेजेंट करन ले बुलेट पॉइंट्स नो इस्तेमाल किता जावे, या फिर मेन पॉइंट्स नो किसे न किसे तरह हाइलाइ जान वी रखे जा सकते हैं, हमेशा ही वेबिनार नू कंक्लूड करन लई, कोई न कोई इंट्रस्टिंग वर्क या एसाइनमेंट सारे पाडिस्पेंट्स नो इसाइन किती जा सकती है, So, during this period of COVID-19 epidemic and lockdown, बहुत सारे वेबिनार सारी दुनिया वेच और्गिनाईज किते जा रही हन, ताकी e-learning नू प्रमोट करन लई, नविया तकनीका बारे सारे नू जानू करवाया जा सकी, आओ, आपा सारे भी एक दुझे ना राथ मिलाके अगे चलिये, ताकी अपने सिख्य क्या वेपाग नू नविया उचाईया ते ले जा सकी, तन बाद